जो धर्म है इस धर्म की सुरुवाद कहा से धर्म आया कहा से अगर इसकी रिशर्च करेंगे तो पता लेगेगा जाती और धर्म दोनों की रचना चलाक इंसानों ने किये और उन चलाक इंसानों ने समाज को इस तरीके से बाता है समाज के संसाजनों को इस तरीके से बाता है ताकि सब चीजों पर उनका कब्जा रहे और वही हुआ आकिर रहुत में लुदा या उन चैसे लोग सहाबत क्यों देते हैं अगर कुछ बचे बहुत मेहनत करके निचल इस तरसे निकल के मेडिकल में आते हैं और वहां उनकी आख मेहनत के बाद भी कई-कई सान लगाता दूभी करता हैं और तो और इंटर्म में तो उसे निल बैटने मत दो थुख दरुख और इंटर्म में में पास हो जाए तो इंतर्म उमें फैल दो धूट siis होता है या फिर किसी लाइट ना बचे इस पर रिसेच होना चाहिए कि प्रोफेशनल कोर्सेज में पुरे देश में कितने बच्चे फेल हुए कि सब्जेक्ट में हुए फिरी में हुए या प्रैक्टिकल में हुए या वाईवा में हुए और उन फेल होने बच्चों की चाहतिया क्या है इस पर रिसेच होना चाहिए कि हर साल यूनिवर्सिटी के अंदर मेडिकल में और इंजिरिंग में कितने बच्चों ने सुसाइड किया और जिन बच्चों ने सुसाइड किया उनकी चाहतिया क्या थी और सुसाइड के कारण क्या थे तो सारी की सारी बात एक दम उस पर स्थ हो जाएगी दूसरा एक चीज समझने की है कि जब से पहली बाद तो जो धर्म साथ्तों में जिस समाज को सबसे में निचले पाइदान पे रखा और धर्म साथ्तों में उसके पढ़ने लिखने पे बंदिश लगा दी उसके संपत्ती अर्जित करने पे बंदिश लगा दी और काम के बदले में पैसा नहीं मान सकता बचा हुआ खाना मिलेगा सिरुख अठारा अठारा घंटे काम लेना और काम के बदले में बचा हुआ रुका सुके खाना देना चुकि अगर रुका सुका भी नहीं दिया तो मर जाएगा मर जाएगा तो उनके घर में सेवा कौन करेगा गुलामी कौन करेगा, चाकरी कौन करेगा उनके खेत में मजदूर का काम कौन करेगा इसले मरने नहीं देना है उसको रोकर सुका खाना देने तक वो जिन्दा रहे वो कौन लोग है जिनका देश की पूरी किसी की भूमी जिनके पास है वो कौन लोग है देश की इंडरस्टीस जिनके पास है वो कौन लोग है प्राकर्टिक सभी प्रकार के संसादन खनीज बनार्थिनके पास है ये खेट की जमीन प्राकर्पिक संसाधन क्या कोई अपनी मा के पेट से लेके पैदा होता है अगर नहीं तो कुछ ही लोगों के इसके मालिक क्यों और जिसको चोथे पाइदान पर रखा वो मालिक क्यों नहीं खेट की जमीन में हमारा हिस्से क्यों नहीं है और तो और जब हमें पढ़ने लिखने के दर्वाजे हमारे लिए खुल गए और ये जो रिप्रेजेंटेशन हमें बावा साहिब में बलकि दिराया क्या कहूं अगर सही माईने में 1930, 1931, 1932 की राउंड टेबल कॉंट्रेस पे चर्चा हो जाए ये राउंड टेबल क्या थी? इसमें देश के सभी जाती धर्म के मोगों को अंगरेजों ने जाने से पहले मोका दिया कि आप भी अपनी बात रखो और वहां बाबा शाहिब ने अपनी बात रखी क्यों आप तो जाने वाले हो हम लगाता है इस देश के मूर निवासी हो के 4,000 साथ से गुलाम है क्या आपके जाने के बाद ही हम गुलाम रहेंगे? आप जा रहे हो कम से कम हमें भी तो आजात कर दो उसके बदले में उन्होंने सेपरेट एलेक्टर मांगा प्रतक निर्वाचन शेत्र मांगा अंग्रेजरों कन्विन स्वेर उन्होंने इस बात पर सहमेती दी कि हाँ प्रतक निर्वाचन शेत्र आपको मिलना चाहिए और सभी चाहती धर्मों की स्टेडी के लिए ने उन्होंने साहिमन का मिसल बेजा सब लोग उसके खिलाफ हो गए और जो अंग्रेजरों ने बावा साहिब का सेप्रेट एलेक्टर की डिमांड को एक्सप्ट किया उसके वरोज में गांदी जी अंसन पर बैठ गए और वो इस दिती आगए कि गांदी जी की जान जाने वाली थी बावा साहिब पर इतना दवाव बना दिया कि अगर ग्राणी जी की जान चलीगी तो तुमारी पूरी कौम को कतल कर देंगे मजबूर यह बश डॉक्टर बावा साहिब अंबिरकर जी को समझोता करना पड़ा बड़े दुखी मन के साथ समझोता करना पड़ा तो यह जो रिप्रेजेंटर से जी शादरी जरे विसर कहते हैं यह जबर्जस्ती दिया गया मांगा नें था जो तुमने दिया तो बावा साहिब की मेंड दिमांज को खतम करके तुमने दिया आज उसको थ्मिंगने की साजिस क्यों हो कि अंदर इंद्रासानी वर्षी यूनल्फ इंडिया का नाइन जज्जमेंट आया आज उस बेंच की उस जज्जमेंट को खतम करने के साधी इसक्यों जो बेसिक इस्टेक्टर ऑफिनियन कॉंस्टिट्यूसन गुलक नाथ के कैसे लेके कैसे अंदर भारती के कैसे मिलर्वा म कैसे लेके तो सुप्रेंग कॉट ने पहुमत से तैय कि बैसिक इस्टेक्टर ऑफिनियन कॉंस्टिट्यूसन के नौट पेमेंड अंडर अर्टिकल 361 आज तुम उसको बदलने चले हो तो मैं कोई भी बात ऐसी जो प्रफूजर रतनलादी ने बोली वो रिपिट ने जो बाकी साथियों ने पॉली में वो बिल पिट्टी करूँगा चुकि वो सारी बात उन्हें ने बोली में भी वो दोनों टाइम बेश होगा लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये सारा विरूद क्यों इस तरह के अमेंडमेंट्मेंट्स क्यों हमारे लोगों को काबिर हो छिनकी मा दह सक्छा होआवाड लेते दे जिनके चरों में हम चमर्शी आग लगा देते दे जो जो काम के पतले मेंग就到िए माणने की हमत नहीं करते थे इनके अंदर हिनमत कहां से आ गई हूए तो उने समय आये ये हिम्मत, इनको जो इस्कूलों में पुर्णी लिखने का मौका मिल गया, और इनको नोक्रियों में रिजर्वेशन के वेशाले का मौका मिल गया, इससे इनके फीछ थोड़ा समझ थाया, इससे इनको भोलने की तागत आ गई, नहीं उन्हों पैय कर लिया, कि इनका जिस ताकत से इंको भोलने का मुखा मिला है उसी ताकत को खतम करना है इस पिजा तंतर में वोट की राज़ गी थी के चलते वो ये जानते थे कि रिजे वे से इनको खतम करना असा नहीं होगा तो उन्होंने दूसरा राष्टा निकाल दिया ऐसा रास्ता निकाल दिया कि हमें चारों तरफ से बर्बाद करके रख दिया और हमारे सारे सांसा सोते रहे कोई भी उसे तिमी रोज़ ना कर पाया कैसे किया अश्वे चारीश प्रतारीश साल पहरे जहां हम उड़ा सरकारी स्कूले में पढ़ते थे तो तब अमीरों के बच्चे भी सरकारी में पढ़ते थे चुदी प्रायेट इसकूल होते ही नहीं थे टीचर पच्पात इतना करता था कि बई क्यारा में तुम्हारे रतन लाल अच्छा तुम पीसे बैठ जाओ तुम्हारा क्यारा में में तुम जे सर्मा आगे बैठ जाओ इतना पच्पात तो होता था लेकिन जब वो ब्लैक बोर्ड पे चोक लेकर पढ़ाता था पढ़ाता तो सब को एक जाशा था तो जो हमारे इनके जैसे लोग महलत मसकत करके आगे लिका जाते थे लेकिन उन्हें पर पढ़ने लिके पर बंदी तो नहीं कर सकते तो उन्हें सोच समझ के उसी जन्हों करेक्सन के थूँ उसी नागपुर जो इनकी राजधानी है महां से तिंग टैंक में सोच उचार करके रस्ता निकाला कि बही सरकारी स्कूल तो बंदी नहीं कर सकता है प्राइवेट खोलने से तो नहीं रोकरा कोई एक के बाद एक प्राइवेट इसकूल खोलते चले गए और सरकारी स्कूलों को कमजोर करते चले गए सरकारी स्कूलों पर्याफ्ट पीचर नहीं है पीने कापा नहीं है बैठने की ववस्ता नहीं है सरकारी स्कूलों के इसके को चाल भूसके गिराते रहे और प्राइवेट स्कूल एक के बादेगे के बादेगे के बादेगे के बाद खोलते चले गए मिडे दर्दे के प्राइवे regulation की एक बच्चे की फीस फीस का खर्चा वर्थी का खर्चा टांशपोर्ट का खर्चा सभी प्रकार के खर्चे को जोड़ ले तो एक बच्चे की एक साल की पढ़ाएपे खर्चाता है एक लाग से ज़ादा सब परिवारे में कम से कम अगर दो बच्चे माले तो दो लाग तो के वर पढ़ाई का खर्चा वो लोग ये जानते हैं कि अगर इतना हम कर देंगे इन में से 99% ऐसे लोग है जो ये तो लाग रुपे का खर्चा नहीं उठा पाएगा चुकि उनकी पूरे परिवार की इंकम साल की तो लाग रुपे नहीं है इस तरीके से इनोंने प्राविट स्कूलों को बढ़ावा दिया और सरकारी स्कूलों को कमजोर कर दिया लेकि ये लो यहां भी ना रुके उसके बाद भी इंकम मन नहीं बादा उसके बाद हो लिए नो डिटेंशन पॉलीसी किसी भी बच्चे को फैल मत करो पहली से आठवी तक ऐसे ही पास कर दो पहली से आठवी तक ऐसी पास हो कर कुछ सीखा ही नहीं बीमारे की चुट्टी के एप्लिकेसन लिखनी भी नहीं आई नोवी में जाकर फैल चुकि कुछ सीखा ही नहीं और तानुम बलादे जो नोवी में फैला जाए उसकूल से निकाल दो यह बहुत बड़ी साजिस है तो एक तर्व नहीं हमारे पढ़ने के लिए पढ़ने लिखने के रस्ते को इस तरीके से बंद कर दिया और दूसरी तरफ जो रिजर्वेशन से हम लोक्री में आ जाते थे धीरे तीरे नेरे प्राइटेशन शुरू के अउने से नर्पे के असपाद ठेकेदारी पर्था लागू कर दी और तो और पिछले से पिछले पे कमिशन में फोर्थ क्लास एंपरों मेंडिय बंद कर दिय सब कुछ आउट्सोर्स आज डारेक्टर के की प्रोस्ट क्लास्वन पोस्ट पे भी ठेके पर भरती हो ली है यानि जाए ठेकेदारी प्रथा लागू हो गई नुमारे जिर्वेशन पिदा करें अपना खत्म तो यहों ने क्या हमारे आगे बढ़ने कर रस्ते को कतम नहीं क कर दिया और सब्सक्राइब को बैसिक इस्ट्चर को तो तो ने तभी कि खतम कर दिया यहीं बैसिक प्रक्रेद हिलाव था हमारे कृषिक लिए लिए था घृषि कर दो थो सब्सक्राइब करें या पागल हो जाए या घर पेड़ जाए परेशोड के जारी चारों तरफ से यह हमले हैं और इसमें यह लास्ट अब हम्ला जो 10% के नाम पर बेपकुफ बनाने का जो सब्सक्राइब बदलने की जो साजी स्रची है चुकि आज देखिए वर्सों से कहते आए आप पर आदो प्याद चुनाओं से पहले मुहंद भागवल जी ने कहा था हम चाहती का तादार प्रारक्शन के खिराफ हैं हम इसको आर्थिक आदार पे करना चाहते हैं लेकिन वह नहीं किर पाए अब इंडारेक्ट तरीके से यह रास्ता इन्होंने आर्थिक आदार का सुरू कर दिया अगर कल को भी एक हैनले में गरीब गरीब है सब कहां ही गरीब तो सब गरीब है और करना भी सब्सक्राइब हो को हम साथ प्रिशन एलक्शन देरे आज लाग तक कि सीमा कवर तो मैं पूचना चाहता हूं अगर ऐसा क सब्सक्राइब हो क्या हमारा एक भी आदमी अपाएगा है चुक्त आज लाग तक की सीमा में बढ़ा बढ़ा पॉब्लिक स्कूल को पढ़ने वाले बच्चे कवर कर दिये जितने सरकारी नोकर को छोड़ दो तो बाकी लोग के इंकन टेक्स की रिटन सही फाइल करते हैं उ तो यह जो एक बहुत बड़ी साजिस है यह फिलकुल नोटबंदी की तरह मुदी नी तानों सासा सके सब जानते हैं और वो सारे नेने अंदेले में राप को चुपके से लेने के आभी है दुखत यह कि उनके नेने के खिराफ जो आवाद बलंजाने से यह वो नहीं हो रही अगर आपको अपने आपने सम्मान की रख्षा करनी है अगर आपको अपने इधिकार की रख्षा करनी है अगर आप चाहते हैं डोक्टर बावा सब अंबर करके दिया हुआ दिकार खतम ना हो तो स्वारक पर तो हमें उतरने उतरना पड़ेगा और 2019 में मोदीज को वापस पुष्णा पड़ेगा अगरे तुबारा आगे तो याद रखना जो साजिस एक-एक करके वो सही करें प्रैयल करके देखते हैं किसमें लोग क्या करते हैं जैसे सुप्रेम कोर्ट के मादम से जो जैज्जमेंट आया उसको रिटार होते ही एंजीटी का चेर्मन बना दिया जैसाओ को गोईल सागों को यह बहुत बड़ी साजिस है इनाम देज़ते हैं तो नोट एसे जैसे को तो जैज्जमेंट जान दूए गया चैक करना चाहते थे इसका करना चाहते थे इंडारेक्ट तरीके से और कोड की फाइव जैसे बेंच के जैज्मेंट तो हो समाज के सभी लोग सभी एससी एस्टी भीशी के लोगे चुप हो गए और इतना बरांदोरन बिना किसी सेनेटन के कोल पर कर दिया उसमें हमारा मुस्लिम ने बैक वेल ने बोसा आदिया चुकि वह भी जानते हैं कि हम ना इधर नहीं है यह तो अटिमेटली गर्दन सब्क इसके पीछे एक सड्रें तो रहा हो कहते हैं मैं अपनी पात्वतन को रहूंगा 90% मुस्लिम मुल्यवासी है 100% हिसाई मुल्यवासी है 70% सिक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् कि हमारी जान इसनी शथी क्यों है हमें अपनी जान की कीमत समझने पड़ेगी और बावाज साहवता चलाई हूं मसाल को अपने खोंड से हमें सीचना पड़ेगा वरना हम मिठ जाएंगे लेकिन हम मिठने के त्यार नहीं है यह तोबारा मुलशमती राके तोबारा हमें बनान चाहते हैं मैं सबस्क्राइगा बारा ने करेंगे मर्दा हैं लड़ेंगे मुझे प्रताम लड़ेंगे और हम जीतेंगे हम लड़ेंगे हम जीतेंगे जाए थ्रीम जाय भारवा वाण सुप्रe आए कै ऐ कै कर दो